Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Deep Industries Limited की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडर्ड ऑन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। लैक्स में नंबर से इनकम है 110.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 106.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 68.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 73 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 68.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 54 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस में इंक्रीज किया है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 37.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 38.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 14 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें 29.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 31 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 8.6 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। EPS 4.61 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस, कंपनी का रिजल्ट अगर देखिएगा तो एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में डाउन देखने को मिला है। वहीं अगर हम स्टैंडर्ड ऑन रिजल्ट को कवर करें, इनकम है eight ninety five point seven crore का, पिछले क्वार्टर में 94.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 70 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, ईयर ऑन ईयर में दोनों में इंक्रीज किया है। बट एक्सपेंसेस 63.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 62.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 47.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 32 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 31.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 22.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 23.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 23.6 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 17.2 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर माइनर सा ग्रोथ है 38 लैक्स का, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ही अच्छी ग्रोथ हुआ है। EPS 3.75 rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो ओवरऑल गाइस, कंपनी यहाँ पे अच्छी रिजल्ट पेश किया, बस स्टैंड ऑन की क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में डाउन है, क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ था और पिछले क्वार्टर में 1 करोड़ का एक्सेप्शनल आइटम्स में गेन हुआ था। इसके कारण कंपनी का प्रॉफिट कंसोलिडेटेड में क्वार्टर ऑन क्वार्टर की डाउन है। तो ओवरऑल कंपनी बहुत अच्छी रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.